हेलो libra, जून आने वाला है, इनफैक्ट आ ही गया है और मुझे पता है आप सब बहुत ही उत्सुक हैं ये जानने के लिए कि जून मंथ कैसा होने वाला है, क्या मैसेजेस होंगे यूनिवर्स के, क्या ब्लेसिंग्स होंगी, क्या इश्यूज होंगे, लव के लिए क्या होगा, health, job, finance, career, I know, पता है मुझे, इसलिए इस रीडिंग में मैं ये सारी चीज़ें कवर करने वाली हूँ। स्टार्ट करते हैं इस रीडिंग के साथ। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं libra के लिए जून मंथ में क्या मैसेजेस हैं। <clears throat> ओके ओके तो Libra फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है एट ऑफ सोर्ड्स, हमारे पास है स्ट्रेंथ, हमारे पास है फोर ऑफ सोर्ड्स। अब हमारे पास दो एट कार्ड्स हैं, एक तो है एट ऑफ सोर्ड्स, दूसरा है स्ट्रेंथ जो कि एट्थ नंबर कार्ड है मेजर अरकाना में। अब यहाँ पर एक तो ये चीज़ हो सकती है, अगर आपको एट नंबर आपके लिए बहुत सिग्निफिकेंट है, हो सकता है आपका एट्थ अक्टूबर को बर्थडे आता हो, या आप आपको बहुत ही ज़्यादा एट एट नंबर दिख रहा हो, डबल एट, ट्रिपल एट, कोई भी किसी भी तरीके से आप देखिए एक बारी, एट नंबर काफ़ी सिग्निफिकेंट हो सकता है आपके लिए। दूसरी चीज़ जो मुझे दिख रही है यहाँ पे, जो यूनिवर्स दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, आप ना बहुत ज़्यादा जून मंथ में, या हो सकता है अभी भी आपकी यही एनर्जीज हो, बट आप बहुत ज़्यादा अपने ना दिमाग की सुन रहे हो, आप अपने हेड की बहुत ज़्यादा सुन रहे हो, आप बस <clears throat> कोई एक्शन नहीं हो रहा है, आप बस सोचे चले जा रहे हो किसी चीज़ के बारे में, आप डाउट कर रहे हो अपने ऊपर कि मैं ये चीज़ कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ, ये चीज़ हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। और हो क्या रहा है कि आपका जो दिमाग है, जो ब्रेन है, वो आपको बोल रहा है ना तुम ये नहीं कर सकते libra, तुम ये नहीं कर सकते, देखो इतना कंपटीशन है मार्केट में, तुम कैसे करोगे ये चीज़, तुम देखो सही लोगों के पास, सपोज अगर आप यूट्यूब चैनल खोलना चाह रहे हैं तो आपका माइंड आपको बोल रहा है कि नहीं हो पाएगा, देखो तो सही, तुम अगर सेम टैरो में आप खोलना चाह रहे हो यूट्यूब चैनल तो कितने यूट्यूबर्स हैं जो टैरो रीडिंग्स कर रहे हैं, जो लाखों सब्सक्राइबर्स पे बैठे हैं, तो तुम नहीं कर पाओगे। तो आपका माइंड जो है वो आपको डीमोटिवेट कर रहा है और आपको नई चीज़ें ट्राई करने से या अपने बारे में अच्छा सोचने से ना आपका माइंड आपको रोक रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको ये बोलूँगी कि अपनी दिमाग की ना, अपने माइंड की मत सुनो, क्योंकि जब तक आप अपने माइंड की सुनते रहोगे आप आगे नहीं बढ़ पाओगे, आप स्टक रहोगे, क्योंकि यहाँ पे आप स्टक हो, रिस्ट्रिक्टेड हो।
अब हमारे पास फोर ऑफ सोर्ड्स भी है, तो फोर ऑफ सोर्ड्स हमको बताता है कि कोई ऐसी चीज़ है, again swords, air energy, mental conflict, eight of swords, mental conflict. तो यहाँ पे सोर्ड्स जो है स्पेशली फोर ऑफ सोर्ड्स, वो हमें ये बता रहा है कि आप ना कॉन्टेम्पलेट कर रहे हो किसी चीज़ को लेकर, आप सोच रहे हो वो मैंने जो डिसीजन लिया था क्या वो मैंने ठीक लिया था, या जो मैं आगे डिसीजन लेने वाला हूँ या लेने वाली हूँ क्या मैं वो ठीक कर रही हूँ, क्या मैं ये ठीक चीज़ चूज़ कर रही हूँ, या मैंने जो करियर चूज़ करा है क्या वो ठीक है। तो आप ना कोई चॉइसेस या कोई ऑप्शंस या कुछ है जिनको लेके आप कंटिन्यूसली सोचे चले जा रहे हो, आप एक्शन नहीं ले रहे हो, आप सिर्फ सोच रहे हो। तो जो भी डिसीजन है वो अंदर ही अंदर घूम रहा है, वो बाहर पेपर पे निकल के या कहीं इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है। ऑल्सो यहाँ पे यूनिवर्स आपको ये बोल रहे हैं कि थोड़ा सा ना आपको पेशेंस के साथ काम लेना पड़ेगा। <coughs> सॉरी, आपको ना चीज़ें थोड़ी सी डीले हो रही हैं अभी इस टाइम पे, और वो डीले इस तरीके से नहीं हो रही हैं कि कभी होंगी ही नहीं। यहाँ पे यूनिवर्स आपको टेस्ट कर रहे हैं, यूनिवर्स चाह रहे हैं कि आप पॉजिटिव हो, आप थोड़ा सा हार्ड वर्क ज़्यादा करो, आप निराश ना हो और आप पेशेंस रखो, क्योंकि थोड़े या तो आप इम्पल्सिव हो रहे हो क्योंकि आपको चीज़ें जल्दी चाहिए, या फिर आपको लग रहा है कि अरे यार मेरे आसपास वाले तो सब निकल गए हैं आगे और मैं पीछे रह गया हूँ या रह गई हूँ, तो क्यों मेरे संग क्यों नहीं हो रहा है, क्या मैं अच्छी नहीं हूँ, क्या मैं ठीक से काम नहीं कर रहा हूँ, या या मेरी किस्मत ही ऐसी है, you know, तो वैसी वाली चीज़ें स्टार्ट हो गई हैं। तो यहाँ पे यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं थोड़ा सा पेशेंट रहो, थोड़ा सा पेशेंस रखो, सब्र रखो, चीज़ें हो जाएंगी, क्योंकि चीज़ें धीरे हो रही हैं अभी। और उसके ऊपर से अपने दिमाग की सुन रहे हो तो आप और ज़्यादा कहते हैं ना एंग्शियस हो रहे हो कि यार क्यों नहीं हो रहा, क्यों नहीं हो रहा, तो हौले हौले हो जाएगा, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है या तो आप अपने कोई जॉब के लिए आपने अप्लाई करा है, उस जॉब के लिए आप वेट कर रहे हो, क्योंकि यहाँ पे मुझे एज सच लव का तो कुछ नहीं दिख रहा है, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई जॉब या कोई proposal project point of view से या कुछ कहते हैं ना रिजल्ट का वेट करना, कोई किसी चीज़ का वेट हो रहा है, कोई एग्रीमेंट साइन होने का वेट करना, कुछ पेशेंटली वेट हो रहा है किसी चीज़ का। देखते हैं लव एंड कनेक्शन डेक में से हमारे लिए क्या है। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं Libra के लिए क्या है आपके पास for the month of June.
ओके, तो libra यहाँ पे अगेन जैसे मैंने आपको बोला, मुझे एज सच लव कनेक्शन नहीं दिख रहा है यहाँ पर, एटलीस्ट um, इस रीडिंग में जो भी ये है। अगर आपके संग रेजोनेट करती है तो बहुत अच्छा, नहीं तो जैसा भी आपको ठीक लगे। What you give will come back. See me in their eyes, most people are just trying to survive. अब यहाँ पे यूनिवर्स ये बताने की कोशिश कर रहे हैं libra के um, आपके लिए ना आपकी लाइफ में कर्मा जो है वो बहुत सिग्निफिकेंट है, बहुत सिग्निफिकेंट है। तो आप जो भी लोगों के साथ करोगे वही आपको वापस मिलेगा। आप बिलीव करो इसमें या नहीं करो, वो आपकी प्रॉब्लम है, वो आपकी चीज़ है कि आपका बिलीफ सिस्टम क्या है। बट आप, आपको लोगों के साथ अच्छा करना है तभी आपको अच्छा मिलेगा। दूसरी चीज़, हमारे पास आठ नंबर है, आठ नंबर शनि का नंबर होता है। तो ये भी आप चीज़ देखो कि हो सकता है आपका शनि उच्च का हो या नीच का हो, तो वो भी आपको एक बारी देखना है। आपका कर्मा बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, तो आप प्लीज़ अच्छा करो लोगों के संग तो ही आपके संग अच्छा होगा। हो सकता है अभी आपको प्यार या एक वो कहते हैं ना रोमांटिकली कोई पार्टनर नहीं मिला है, हो सकता है क्योंकि आपका कर्मा अभी आपने कहते हैं ना वो पूरा ठीक नहीं करा है अपना कर्मा। आपने अभी जो भी आपने अगर किसी के संग कोई भी सिन करा था या कोई भी कुछ बुरा करा था तो वो अभी तक आपने उसको इक्वल, इक्वल नहीं करा है अच्छा करने के साथ। तो आपको और अच्छा करना पड़ेगा ताकि वो बराबर हो चीज़, जो बुरी चीज़ और अच्छी चीज़ बराबर हो, ताकि आपको चीज़ें मिलनी स्टार्ट हों। See me in their eyes, most people are just trying to survive. मुझे ऐसा लग रहा है libra आप ना थोड़े से चीज़ों में फंसे हुए हो, तो आपका वाइब कैसी आ रही है मुझे कि आप बस जो दिन चल रहा है, जो दिनचर्या, रूटीन जो भी है, आप उसी में ही रमे हुए हो, आप चले चले जा रहे हो भेड़ चाल में, आप जिंदगी जी नहीं रहे हो, आप बस सर्वाइव कर रहे हो। मतलब एक होता है ना कि सुबह से शाम, फिर रात, फिर सुबह से शाम, फिर रात, पर एक होता है दिन को एंजॉय करना, जीना, वो नहीं है आपका। बस सर्वाइवल मोड ऑन है, आपका लिविंग मोड ऑन नहीं है। तो यहाँ पे, यहाँ पे मुझे कुछ ऐसी वाइब आ रही है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अपनी, अपने दिमाग की सुन रहे हो, अपनी दिल की नहीं सुन रहे हो। आप, आप बहुत ज़्यादा ना सोसाइटी के उसमें फंसे हुए हो कि सोसाइटी को क्या अच्छा लगता है, सोसाइटी को, सोसाइटी की नज़रों में क्या अच्छा लगता है। See me in their eyes, मुझे ये रोमांटिकली नहीं लग रहा है, मुझे ये लग रहा है कि आप सोसाइटी आपको कैसे देख रही है, आप उसमें बहुत ज़्यादा फंसे हुए हो। um, हाँ, ये एटलीस्ट ये मुझे यहाँ पे लग रहा है। देखते हैं फॉर्च्यून डेक से यूनिवर्स के पास क्या मैसेजेस हैं libra के लिए।
यूनिवर्स प्लीज़ बताएं हमें Libra के लिए जून मंथ के लिए आपके पास क्या मैसेजेस हैं। क्लाउड्स, टेम्प्ररी प्रॉब्लम्स। Libra, मैंने आपको पहले ही बोला था कि आपकी जो भी दिक्कतें हैं वो ज़्यादा टाइम तक नहीं रहेंगी, वो टेम्प्ररी हैं। आप बट वो आप पे डिपेंड करता है। आपकी हर इंसान की प्रॉब्लम ना एक्चुअली उसी पे डिपेंड करती है। ये हम लोगों को लगता है कि अच्छा प्लैनेट्स और वो स, वो सब भी होते हैं, काम करते हैं, बट अगर आप एक बारी पॉजिटिव हो जाओ ना और आप बोलो अभी नहीं तो छः महीने बाद अच्छा होगा, मेरे साथ सब अच्छा होना ही लिखा है। अगर आप इस तरीके से बोलो, एफर्मेशंस होती हैं, आप अगर एफर्मेशंस करो मनी से रिलेटेड, लव से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, करियर से रिलेटेड, मैं आपको एफर्मेशंस बता सकती हूँ, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ऊपर जो नंबर दिया हुआ है। बट अगर आप ये अच्छा सोचना स्टार्ट कर दो ना तो आपकी प्रॉब्लम्स ऐसे ख़त्म होंगी और वो आपको लगेगा कि एक मैजिक सा हो रहा है। तो यहाँ पे टेम्प्रेरी प्रॉब्लम्स हैं, बट वो तब टेम्प्रेरी होंगी जब आप अपने दिमाग की सुनना छोड़ के अपने दिल की सुनना स्टार्ट करोगे। अगर आप सोसाइटी के बारे में नहीं सोचोगे कि सोसाइटी क्या बोल रही है, अगर आप सिर्फ सर्वाइव नहीं करके जीना स्टार्ट करोगे तब। यूनिवर्स Libra के लिए क्या है June? Bird perched, waiting for news, package, letter. मैंने आपको बोला यहाँ पे स्ट्रेंथ है, पैकेज सॉरी स्ट्रेंथ है, पेशेंस आपको चाहिए। आप पेशेंटली किसी चीज़ का वेट कर रहे हो, ये मैंने आपको पहले ही बोल चुकी हूँ। Um, कोई या तो या तो इंक्रीमेंट लेटर है, बट आप बहुत नेगेटिव हो रहे हो, आपको लग रहा है कि नहीं यार ये तो बॉस मुझे पसंद नहीं करता है तो ये शायद मुझे ना मिले, या बॉस का तो कोई एक्स वाई जी और फेवरेट है तो ये तो मुझे नहीं देगा, देखना ये इस बारी उसी को दे देगा। तो कुछ तो आप खुद ही खुद ही अपने आप ही नेगेटिव सिनेरियोज अपने दिमाग में क्रिएट करे चले जा रहे हो, पता नहीं क्यों, बट थोड़े से पॉजिटिव हो, ऐसे नहीं चलता है, ऐसे मतलब चलना तो नहीं चाहिए। डार्क वुमन, डीलिंग्स और relationship with a woman with dark complexion और हेयर। ओके, तो um, ये एक बहुत ही क्लियर मैसेज है यूनिवर्स की तरफ से। कोई एक है uh, इंसान आपकी लाइफ में जिनके संग आप या तो डील कर रहे हो या आपका कोई रिलेशनशिप है, uh, जिनका बहुत ही डार्क कॉम्प्लेक्शन है और डार्क हेयर है। यहाँ पे मैं डार्क कॉम्प्लेक्शन जब हम बोलते हैं तो थोड़ा सा वीटिश भी हो सकता है, सांवला भी कॉम्प्लेक्शन हो सकता है, um, उससे ज़्यादा डार्क भी हो सकता है, uh, काले डार्क बाल जैसा भी। यहाँ पे टैरो कार्ड्स क्योंकि जेंडर स्पेसिफिक नहीं होते हैं तो ये हो सकता है कोई आदमी भी हो, कोई औरत भी हो सकती है। वो आपको देखना है कि आपकी लाइफ में कौन सिग्निफिकेंट है, आपका बॉस भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है।
एक्स, कुल्हाड़ी, फोर्सेस वर्किंग अगेंस्ट यू। देखिए libra, मैं यूनिवर्स के मैसेजेस आप तक पहुंचा सकती हूँ, उससे ज़्यादा तो मैं आपको, हाँ ऑफ कोर्स मैं आपको उपाय बता सकती हूँ, मैं आप पे हीलिंग कर सकती हूँ, मैं आपको crystals बता सकती हूँ कि आपको क्या पहनना है। बट एक होता है ना, एक, एक अंदर से इंसान की इच्छा होना कि मैं चेंज होऊंगा, मैं इम्प्रूवमेंट लाऊंगा, सब मेरे साथ अच्छा होगा। वो चाहे मैं आपको crystals दे दूं, आप पे रेकी कर दूं, आप पे इंटेंशंस डाल दूं, कुछ भी कर दूं, पॉजिटिविटी एफर्मेशंस दे दूं, आपको manifestation technique समझा दूं, जब तक आपके अंदर से इच्छा नहीं होगी ना, पॉजिटिव इच्छा, डेस्परेट इच्छा नहीं, डेस्परेट इच्छा कभी वर्क नहीं करती। जब तक आपकी पॉजिटिव इच्छा नहीं होगी अंदर से, चीज़ें नहीं काम करती हैं ऐसे। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि मुझे जो लग रहा है ना, फोर्सेस वर्किंग अगेंस्ट यू, ये कोई और फोर्सेस नहीं है, ये आपका अपना दिमाग है। बाहर के लोग कुछ गलत नहीं कर रहे हैं आपके संग, ये आप खुद ही सोच सोच के सोच सोच के उसको गलत बना रहे हो। कुछ के लिए हो सकता है ये जो डार्क वुमन बताया गया है, हो सकता है ये आपको किसी तरीके से अफेक्ट कर रहे हो। आपको कहते हैं ना कि उनको पता है कि libra बहुत ज़्यादा सोचते हैं या libra अभी थोड़े से टेंस्ड हैं, तो वो आपको थोड़े से और पोक करते हो आपको और टेंस करने के लिए। बट अगेन मैं बोलूँगी कि अगर ये डार्क फोर्स है भी आपकी लाइफ में, तो भी वो आपको पोक कर रहे हैं और आप पोक हो रहे हो। क्यों? क्योंकि आप खुद श्योर नहीं हो अपने आप के बारे में, आप खुद इनसिक्योर हो, आप दिमाग, आप अपने दिमाग की सुन रहे हो। तो थोड़ा तो देखो आपको अपने ऊपर भी काम करना पड़ेगा। I psychic ability, trust your intuition, ये एक बहुत बड़ा साइन है यूनिवर्स की तरफ से libra. मैंने आपको पहले ही बोला, दिमाग की छोड़ के अपनी दिल की सुने। आपको ना कई बारी आपका दिल आपको बोलेगा कि ये जॉब ऑफर यार इसमें पैसा तो है, बट ना कुछ तो लग रहा है मुझे, पता नहीं करना चाहिए नहीं करना चाहिए, पैसा तो बहुत है बट करूं कि नहीं करूं। अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में, मैं आपको एक बहुत सिंपल सा रूल बताती हूँ, अगर आप किसी भी चीज़ के बारे में कंफ्यूज्ड हो ना, मत जाओ, मत करो वो चीज़। कंफ्यूजन होना मतलब श्योर ना होना, श्योर ना होना मतलब यूनिवर्स आपको आपके, आपके दिल से, आपकी इंट्यूशन के थ्रू आपको बता रहा है कि libra बच्चे ये मत करो। तो अगर आपका दिल कुछ बोल रहा है उसको सुनो, नहीं सुनोगे तो फिर गंदे एक्सपीरियंसेस होंगे, फिर उनसे सीखोगे, फिर आपका इंट्यूशन बोलेगा, आप फिर कुछ नहीं उसकी सुनोगे, फिर गंदे एक्सपीरियंस होंगे, फंसे रहोगे, फंसे रहोगे, उससे बाहर कैसे निकलोगे। देखते हैं एस्ट्रल हाउस में हमारे लिए क्या है libra के लिए। यूनिवर्स प्लीज बताएं libra के लिए अभी क्या सिग्निफिकेंट है।
वेल्थ, देखिए Libra पैसा है, ठीक है, पैसा है यहाँ पर, मुझे कहीं पे कुछ लॉस होता नहीं दिख रहा है, मुझे कुछ कुछ गंदा होता नहीं दिख रहा है यहाँ पे आपकी रीडिंग में। मुझे बस ये लग रहा है कि हाय बस आप थोड़े से ना पॉजिटिव हो जाओ। आप बहुत ही क्यों इतने इतने क्यों अपने दिमाग की सुन रहे हो? आपको जब पता है कि आपका दिमाग आपको कहीं अलग ही रास्ते पे लेके जा रहा है तो क्यों सुनना इतना? तो पैसा आपके पास आएगा, बस थोड़ा सा एक तो पेशेंस रखो, थोड़ा सा सब्र रखो, हल्के हल्के हौले हौले सारी चीजें आएंगी और दिल की सुनो, ठीक है। अभी आपको लग रहा है कि ये मैं ज़्यादा पैसे वाली जॉब चुन लेता हूँ, यही है पैसा, टैरो में तो यही बोला था। अगर आपको वो भी सही नहीं लग रहा है मत करो, जो आपको सही लग रहा है वो करो, जो आपका दिल आपको बोलता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि चार्म्स में हमारे पास क्या है। यूनिवर्स क्या है आपके पास मैसेजेस चार्म्स के थ्रू। ओके, हमारे पास है एक बर्ड जो कि अपनी चोंच में ना, बीक में एक फूल उठा के लेके जा रहा है। तो देखिए इसके बहुत सारे मतलब निकलते हैं, बट जो मुझे लग रहा है यहाँ पर ना, आप एक तो ये है कि आप ना अपनी उड़ान भर रहे हो, आपको फाइनली किसी चीज़ से फ्रीडम मिली है और आप उड़ गए हो, या तो आप पिंजरे से निकल गए हो, आपको बहुत ही एक होता है ना, आप अभी तक सबकी सुन रहे थे, बंधे हुए थे, अब आपकी फ्रीडम मिल गई है, चाबी मिल गई है, आपने तोड़ा पिंजरा और आप निकल गए। दूसरी चीज़ मुझे ऐसी लग रही है कि क्योंकि ये अपने चोंच में ये फूल फंसा के ये उड़ रहा है पंछी, तो या तो आप अपना घोंसला बनाने जा रहे हो, अपना घर बनाने जा रहे हो, हो सकता है आप में से किसी के घर की रेनोवेशन चल रही हो, नया घर बन रहा हो, लैंड खरीदी हो, उस पर कुछ सीमेंट डाली हो, एक कहते हैं ना शगुन के तौर पे, शुगल के तौर पे उस पर एक ईंट डाल देते हैं, कोई पूजा हो रही होती है, कुछ तो घर से रिलेटेड है यहाँ पे, या फिर आप लोगों की फैमिली बन रही है जिसके लिए आप और आपकी ग्रोथ हो रही है। यूजुअली सोसाइटी में यही माना जाता है कि जब आप अपना घर बना लेते हो, अपना अपना घर, तो थोड़ा सा आप ग्रो कर रहे हो। मेरे हिसाब से आपकी पर्सनल या प्रोफेशनल या जो भी ग्रोथ है वो एक मकान से, घर खड़ा करने से, गाड़ी खरीदने से, एसी खरीदने से, प्रॉपर्टीज खरीदने से, उससे नहीं होती है मेरे हिसाब से। बट सोसाइटी के हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे एक घर बन रहा है। हो सकता है आपकी फैमिली ग्रो हो रही हो, हो सकता है बेबी आने वाला हो।
मून, हमारे पास हाफ मून है, अगर आपको दिख रहा है तो हाफ मून है और उसमें एक स्टार भी है। तो um, या तो आपका कोई आ, कोई विश पूरी होने वाली है libra, कोई विश पूरी होने वाली है, या फिर मून से आपका बहुत बड़ा कनेक्शन है। मून प्लैनेट जो है वो देखिएगा आपके चार्ट में हो सकता है बहुत प्रोमिनेंट हो, बहुत इंपॉर्टेंट हो, मून साइन स्पेशली, या फिर आपका मून हो सकता है, मून साइन हो सकता है libra, आपका सन साइन कुछ और हो सकता है। वो हमारे पास दो आ गए, ओके। हम्म, चाबी, की, मैंने आपको बोला पिंजरा और की, तब भी मैंने आपको बोला आपको चाबी मिल गई, आप पिंजरा तोड़ के आप निकल गए हो। सिमिलरली आपको चाबी मिल गई है, आप इस चीज़ को पीछे छोड़ के आपने टाटा बाय बाय बोल के आप निकल लिए हो फाइनली अपनी दिल की सुन के। मुझे ऐसा लग रहा है by by end of June ना आप तंग आ जाओगे अपने दिमाग की सुन सुन के खुद ही, और आप बोलोगे भाड़ में गई ये चीज़, मैं वही कर रही हूँ जो मेरा मन कर रहा है। बोलते नहीं बाकी सबको जो भी बोलना है। मेरे हिसाब से बाय जून एंड या जुलाई स्टार्टिंग तक आप यही करने वाले हो। हमारे पास एक कैप भी है। कैप का मतलब आम, मुझे यहाँ पे कुछ मैसेज मिल नहीं रहा है कैप से रिलेटेड, बट ऐसा भी हो सकता है कि आप या तो कैप्स के बहुत शौकीन हो, या फिर आप कोई कोच हो, आप फिजिकल एजुकेशन में हो सकते हो। पीटी सर होते थे हमारे बचपन में तो वो कैप पहनते थे, कुछ वैसा आपका प्रोफेशन हो सकता है। या फिर आप, मुझे ऐसा लग रहा है कोई तो um, किसी चीज़ के हेड हो सकते हो जिस जिसके लिए आ, मतलब आप उस चीज़ के हेड हो और आपको आपको स्पेशल एक कैप पहनाई जाती है। या फिर हो सकता है कि आप आ, आप बॉल्ड हो, आपके बाल थोड़े से कम हैं तो आप कैप पहनते हो क्योंकि आप कॉन्शियस हो, आप इनसिक्योर हो, कुछ भी हो सकता है इसमें से। बट कोई ऐसे बहुत ही डीप मैसेज मुझे इसमें से दिख नहीं रहा है। वाइन, देखिए कुछ लोग वाइन के शौकीन हो सकते हैं, कुछ लोग इन जनरल अल्कोहल के शौकीन हो सकते हैं। um, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग अल्कोहल के शौकीन हो सकते हैं और आप किसी तरीके से या तो आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हो या फिर कोई सेलिब्रेशन आने वाली है आपकी लाइफ में, क्योंकि चाबी है, पंछी है, विश पूरी हो रही है हमारे पास, तो सेलिब्रेशन मुझे ज़्यादा लग रहा है कि सेलिब्रेशन होने वाला है आपका कुछ।
जिन, देखिए वाइन भी है, जिन भी है, तो बहुत शराब है, तो या तो आपकी बहुत बहुत ज़्यादा अल्कोहल हो रहा है आपके वहाँ पर, सेलिब्रेशन हो रही है, या तो ये बहुत बड़ी सेलिब्रेशन है। एक होता है ना कि बहुत बड़ी सेलिब्रेशन में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी ऑफ अल्कोहल आती है। यूजुअली जो लोग कंज्यूम करते हैं, जो नहीं करते हैं वो अलग तरीके का सेलिब्रेशन कर रहे होंगे, बट यहाँ पे मुझे सेलिब्रेशन दिख रहा है फॉर श्योर। दो अल्कोहल के टाइप्स आ गए हैं यहाँ पे, या फिर हो सकता है आप कोई अल्कोहल स्पेशलिस्ट हो, um, कोई ब्रूरी में काम करते हो जहाँ पे वो बियर बनती है, um, या फिर आप कोई विनयार्ड में काम करते हो जहाँ पे वाइन बनती है, uh, कुछ भी हो सकता है कनेक्शन यहाँ पे Libra. तो ये थी Libra आपकी जून मंथ की रीडिंग। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके मुझे बताएं और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को imraamaa tarot, और पार्ट बनिए मेरी imraamaa फैमिली का गाइज, मुझे अच्छा लगेगा। Okay, thank you, bye.